माहौल क्या है 2022 के कवरेज के दौरान हम आज कौंधियारा विकास खंड पहुंचे हैं और यहीं पर कुछ बीडीसी सदस्यों की एक आवश्यक बैठक थी और बैठक के बाद कुछ बीडीसी सदस्य हैं जिसमें क्या नाम है आपका?
अशोक कुमार पाल मैं क्षेत्र पंचायत सदस्य कौंधियारा ब्लॉक से कौनी ग्राम सभा से हूँ।
तो ये कौनी ग्राम सभा के क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं। क्या मांग है सरकार से आप लोगों की?
हमारी मांगे हैं जो सरकार से आठ मांगे हैं हमारी तो उसमें से हमारी तीन मांगे पूरी हो चुकी हैं। तो उसमें से हम लोगों ये मनरेगा का जो कार्य कराया जा रहा है तो वो हम लोगों को खुद का खाता होना चाहिए जिससे हम कार्य कराया जाए जैसे हम काम करा लें उसके बाद पैसा नहीं आया हम मजदूरों के क्या दे सकते हैं वो करके।
जी।
और ये हमारी एक मांगे हैं कि यहाँ पे दुर्घटना होने पे वो सरकार तीन लाख का वो बीमा
बीमा। और तीसरी प्रमुख मांग क्या है?
तीसरी मांग है कि हर मीटिंग में हमें लोगों को जिस हम साल भर में छः मीटिंग कम से कम होना चाहिए। हर मीटिंग में एक हज़ार प्रति वहाँ पे दिया जाए हर बीडीसी हाँ जी हाँ और हमारे हमारी प्रमुख मांगे हैं कि जैसे प्रधानों प्रधानों भाइयों को दिया जाता है मानदेय पाँच हज़ार को करके हम लोगों को भी दिया जाए वो करके जिससे जिससे हम लोग वो करें।
नहीं, ये तो सरकार ने अनाउंस किया है, अभी जियो आने के बाद मिलेगा। और कोई मांग प्रमुख? तो जी जी। जी, और भी देखिए यहाँ पे महिला क्या परिचय है आपका? नहीं नहीं, बोलिए बोलिए। अच्छा देखिए, बोलने से इनकार कर रही हैं आप। चाचा जी, क्या नाम है?
मोहन लाल।
तो क्या मांग है आप लोगों की?
अरे मांग है काम हम आपके करीब <clears throat> वेतन बढ़े चाहे हमारो के।
अच्छा सरकार की बात करें तो 2022 में किसका माहौल रहने वाला है फिर? अच्छा और लोग बताइए, क्या मांग है सरकार से आप लोगों की?
सरकार से मांग है कि प्रधानों की तरह हम लोगों का भी मानदेय मिलना चाहिए।
हाँ मिलना चाहिए।
क्या परिचय है आपका?
अमर मनोरमा देवी बीडीसी ओ ओ।
अच्छा प्रधान, आप अब क्षेत्र पंचायत सदस्य प्रतिनिधि हैं।
हाँ हाँ।
अगर मान लीजिए सरकार मानदेय आप लोगों को नहीं लागू करती तो 2022 में आप जैसे क्षेत्र पंचायत सदस्यों का क्या रुख है?
हम लोग धरना प्रदर्शन करेंगे इसके लिए जिस प्रकार प्रधानों को मिलता है उससे हम लोगों को मिलना चाहिए।
हम लोग को मिले क्या है?
तो देखिए, ये लोग क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं और इनकी मांग है कि जिस तरह से प्रधानों का मानदेय जो है नियमित दिया जाता है, उस तरह से क्षेत्र पंचायत सदस्यों को भी नियमित मानदेय दिया जाए। और भी कुछ लोग मौजूद हैं, क्या परिचय है आपका?
धीरेन्द्र पाल बी डी सी क्षेत्र पंचायत उमरी।
क्या है आप, किस गांव से हैं, क्या क्या मांग है आप लोगों की?
वही जो लोग बोल रहे हैं हम लोग की भाई वो प्रधान को कुछ मिलता है हम लोग को कुछ मिलता नहीं खाली चुनाव लड़ने से मतलब क्या है हम लोग को? ना मैं
तो क्षेत्र पंचायत सदस्यों में क्या माहौल है कि 2022 में किसकी सरकार आने वाली है?
सरकार तो जो है यही रहेगी।
यही रहेगी। अगर मान लीजिए आप लोगों का मानदेय नहीं बढ़ा तब क्या करेंगे आप लोग?
हम लोग बीडीसी सरकार एक बनाएँगे
नहीं बढ़े तो हम लोग हड़ताल करेंगे।
क्या
हम लोग।
जिसके वो करके।
करेंगे बताइए?
हम लोग अगर वो नहीं करेंगे जो हम लोग
और लोग बोलिए,
तब हाँ
जो हम लोग सुनेगा वही
क्या मांग है आप लोगों
हम
तब करब।
की?
भूख हड़ताल हमारी मांगे हैं जो आठ सूत्री मांगे हैं वो बात पूरा होना
जो हमारी मांगे सुनेंगे वही बनाए
हाँ वही के सरकार बने।
चाहिए।
अच्छा, क्या नाम है आपका?
जो हमारा मांग पूरी करेगा हमारा नाम है श्रीकांत यादव ग्राम खपटिया।
अच्छा, तो आपके हिसाब से मैं ये जानना चाहूँ कि 2022 में जो अभी तक सरकार चल रही है, अभी तक इसका कामकाज क्या है?
इसका काम काज तो ठीक है लेकिन बीडीसी को मानदेय भत्ता मिलना चाहिए।
हाँ बढ़े चाहे।
और भी क्षेत्र पंचायत सदस्य मैं चाहूंगा और को आ जाइए, आ जाइए।
हाँ साहिल बोले।
क्या नाम है आपका?
जी मोहम्मद साहिल अंसारी है बिलवा का निवासी हूँ।
मोहम्मद साहब बोले।
जी,
क्षेत्र पंचायत सदस्य हूँ। सर हमें यही मानदेय हमारा मिलना चाहिए। बीडीसी को कोई भत्ता नहीं मिलता।
जिस प्रकार प्रधानों को मिलता है हम लोगों को कोई ये भी नहीं है काम की कोई गाँव में करा सके। एक बल्ब भी कोई भी लग बोल दे कि हैंडपम्प बनवा दो हमारा तो हम लोगों को कोई निधि नहीं है कि कोई किसी का हैंडपम्प बनवा दे या कुछ काम करा सके अपने विकास से।
हम का मिलत
अच्छा सरकार सरकार तो कह रही है कि हम लोग सम्मानजनक मानदेय प्रधानों को अभी दिया, क्षेत्र पंचायतों से भी लोग ये बात मुखर होने लगी है कि हमें भी मानदेय मिला मिले। यदि सरकार आपकी बात या मांग नहीं सुनती तो क्षेत्र पंचायत सदस्य क्या करेंगे?
सर हम यही कि सरकार की खिलाफत करेंगे कि हमारी मांगें पूरी करें नहीं हम आपका विरोध करेंगे। हम लोग अट्ठासी हज़ार आठ सौ हैं। अगर एक हो जाएँगे तो सरकार को बहुत बड़ी मतलब गिरावट में ला सकते हैं।
और भी क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं, क्या नाम है आपका भैया?
मिश्री लाल मोहिया गाँव से।
तो अच्छा मोहिया गांव से क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं। तो अगर सरकार आप लोगों की मांग नहीं मानती यानी नियमित मानदेय नहीं देती तो फिर आप 2022 में कौन सी सरकार है जिसे आप लोग चुने जा रहे हैं?
जब हमारी बातें नहीं मानेंगे तो हम लोग भी है कुल इकट्ठे होकर कुछ भी कर सकते हैं। इधर से उधर है सरकार बदल सकते हैं।
अच्छा यहाँ पे सा, सारे क्षेत्र पंचायत सदस्यों की एक ही मांग है।
छोटे लाल यादव क्षेत्र पंचायत सदस्य ग्राम सभा हथगनी तालुका पूर्वा उमरी।
जी जी।
हम लोगों के भी भत्ता मिलना चाहिए जो मिलता है सरकार के खाते से।
और भी लोग मौजूद हैं, चलिए और लोगों से भी हम बात करते हैं। और आइए, और लोग आइए। देखिए, हाँ, अच्छा अच्छा ठीक है।
हम नहीं है कुछ।
हाँ बताइए, आप क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं, किस गांव से हैं?
जी सर जी सर। टिकरी ग्राम सभा से हैं।
तो क्या मांगे हैं आप लोग आज यहाँ पर बैठक के बाद, किन मांगों को लेकर खड़े हुए हैं यहाँ पे?
यहाँ पर हम मानदेय से ज़्यादा असंतुष्ट हैं हम लोगों को भी कुछ न कुछ मिलना चाहिए प्रधान के
तो सर, हमारे माध्यम से आप सरकार से क्या प्रमुख मांग है कि नियमित मानदेय होना चाहिए?
जी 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 जिस तरीके से प्रमुख जी का और प्रधान जी का मिलता है उस तरीके से हम बीडीसी का लोगों का भी मिलना चाहिए कुछ न कुछ।
तो देखिए, K9 न्यूज prayagraj से मैं कृष्णानंद शुक्ला। ये विकासखंड कौंधियारा है जहां पे क्षेत्र पंचायत सदस्यों में नाराजगी है और उनका सरकार से सीधा कहना है कि हमें नियमित मानदेय प्रधान और क्षेत्र पंचायत सदस्य और जिला पंचायत अध्यक्ष की तरह नियमित जो है भुगतान किया जाए, क्योंकि हम भी पंचायत के एक सशक्त प्रहरी के रूप में हैं और हमारे साथ समानता का व्यवहार किया जाए। यदि हमारी मांग सरकार नहीं सुनती तो हम आंदोलन करेंगे और 2022 में अगर सरकार आपकी मांग नहीं मानती तो सामूहिक रूप से बताइए बीडीसी सदस्य क्या करेंगे भाई?
हम लोग जो बीडीसी एक हो के हम लोग बहिष्कार कर देंगे बीडीसी हो करके।
तो आप लोग बहिष्कार करेंगे?
हाँ बहिष्कार कर देंगे। जो हमारी मांगे नहीं पूर्ण होगी तो हम सरकार के खिलाफ बहिष्कार करेंगे।
आवाज़ उठाओ।
तो अगर ऐसी कौन सी सरकार है, आपको क्या लगता है कि कौन सी सरकार जो आपकी मांगों को मान सकती है?
हम एक बीडीसी सरकार बनाएंगे। अट्ठासी हज़ार आठ सौ बीडीसी।
तो हमारे बीच देखिए कौंधियारा ब्लॉक प्रमुख मौजूद हैं। मैं उनसे जानना चाहता हूं कि ये जो क्षेत्र पंचायत सदस्य है, इनकी मांग है कि हमें भी प्रधान और जनप्रतिनिधियों की तरह नियमित भुगतान किया जाए। इनकी मांगे कहां तक सही है, आपके आपका क्या कहना है इस पर?
एकदम एकदम सही है, इनको मिलना चाहिए।
नियमित मानदेय के पक्ष में है।
और जब सबको मिल रहा है तो इनको क्यों ना मिले?
तो ये थे क्षेत्र अच्छा एक चीज़ और मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि 2022 का चुनाव आ रहा है, पाँच साल ये सरकार लगभग पूरा करने जा रही है, तो आपके हिसाब से क्या लगता है 2022 में जनता में बदलाव देख रहे हैं कि या फिर यही सरकार रहेगी?
एकदम भकाभक बदलाव है नब्बे परसेंट लोग बदल गए हैं दस ही बाकी रह गए हैं पूरा बदला है।
अच्छा, नब्बे प्रतिशत। तो देखिए ये थे कौंधियारा ब्लॉक प्रमुख इंद्रनाथ मिश्रा, इनका कहना है कि सरकार बदल में बदलाव होने के पूरे चांस हैं। तो ये हमारी इस वीडियो के माध्यम से यही खबर थी कि क्षेत्र पंचायत सदस्य कौंधियारा से ये बात मुखर हो गई है कि क्षेत्र पंचायत सदस्यों को भी नियमित मानदेय दिया जाए। अगर नियमित मानदेय सरकार नहीं देती तो ये लोग
नियमित मानदेय और नियमित काम काम का भी एक आवे एक नियमित हमेशा कि हर साल में कितना इनको मिलने मिलना काम के लिए भी मिलना चाहिए कि दो लाख चार लाख पाँच लाख एक लिमिट होनी चाहिए इनके लिए भी नहीं तो खाली बेचारे घूमते रहते हैं ऐसे ही।
तो देखिए यहाँ इनके नेता प्रमुख जी की तरफ से ये बात भी कही जा रही, इसमें जोड़ी गई कि इनको कुछ न कुछ सरकार निश्चित कर दे कि कितना काम इनके अंतर्गत कराया जाएगा, यानी कुछ न कुछ काम भी इनको दिया जाए ताकि जनता में इनकी भी लोकप्रियता बनी रहे। और ये कहीं ना कहीं यह मांग अगर मान लीजिए इस ब्लॉक से जाएगी तो आप लोग का जिला स्तर पर या प्रदेश स्तर पर कोई संगठन में बात उठाएंगे आप लोग?
हाँ उठाएँगे।
संगठन है आप लोगों का?
हाँ हमारा संगठन है नवनीत शुक्ला वो करके वो करके यहाँ पे हम लोग एकत्रित होके उसका आवाज़ उठाएँगे सब लोग
ये अध्यक्ष हमारे ब्लॉक का ना ये।
तो देख, देखिए ये क्षेत्र पंचायत सदस्य हैं और मुखर हैं इस बात को लेकर के अगर सरकार इनको अधिकार
एक एक साथ।
ये अध्यक्ष भी हैं हमारे ब्लॉक के।
नहीं देती तो ये जो है आगे भी इस लड़ाई को ले जाएंगे और 2022 के चुनाव में आप लोगों की तरफ से ये प्रमुख मुद्दा रहेगा।
हाँ हम लोगों का प्रमुख मुद्दा रहेगा जो हमारी मांगे पूर्ण करेंगे मैं उसी का सरकार बनाऊंगा।
तो आप देख सकते हैं कि क्षेत्र पंचायत सदस्यों ने अपनी मांगों को लेकर सरकार के सामने एक प्रश्न रख दिया है। अब देखना है कि सरकार इन क्षेत्र पंचायत सदस्यों को किस तरह से संतुष्ट करती है। K9Prayagraj से मैं कृष्णानंद शुक्ला, कौंधियारा ब्लॉक।